जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ माघ मास में आने वाली कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के बारे में, यानी कि प्रदोष के व्रत के बारे में। मंगलवार है आज और आज ही प्रदोष का व्रत है। मंगलवार के दिन जब भी प्रदोष का व्रत आता है तो उसे भौम प्रदोष कहते हैं और भौम प्रदोष का व्रत करने से सभी प्रकार के रोगों से, ऋण से और शत्रुओं से मुक्ति मिलती है। क्योंकि आज हनुमान जी का दिन है और भगवान शिव और शक्ति के साथ हम हनुमान जी की भी विशेष आराधना करते हैं। जब आज के दिन हम हनुमान जी की पूजा करते हैं तो हमारे जीवन के हर संकट दूर हो जाते हैं। प्रदोष का व्रत जैसा कि हम सभी जानते हैं, प्रदोष का व्रत करने से सब प्रकार की कामना पूर्ण होती है, क्योंकि ये व्रत भगवान शिव को बहुत प्रिय है। भगवान शिव की पूजा से और शक्ति की पूजा से सभी प्रकार की बाधाएं दूर होती हैं। संतान प्राप्ति के लिए ये व्रत किया जाता है, पुत्र प्राप्ति के लिए प्रदोष का व्रत करना चाहिए। अगर आपके विवाह में कोई देरी हो रही है, आपको प्रदोष का व्रत जरूर करना चाहिए, शीघ्र ही आपकी कामना पूर्ण होती है। रोग, ऋण और शत्रुओं से परेशान है तो आपको प्रदोष का व्रत जरूर करना चाहिए। इससे आपके घर में धन का आगमन होगा, शत्रु आपके परास्त होंगे, रोगों से आपको मुक्ति मिलेगी। धन प्राप्ति के लिए, सुख समृद्धि के लिए, सुखद दाम्पत्य जीवन के लिए प्रदोष का व्रत करने से शीघ्र ही हमारी कामनाएं पूर्ण होती हैं। और जब भौम प्रदोष आता है तब हमें विशेषकर भगवान शिव के साथ हनुमान जी की भी पूजा करनी चाहिए, जिससे कि हमारे संकट दूर हो जाएं। तो प्रदोष का व्रत कैसे करना चाहिए? दोस्तों, प्रदोष का व्रत जब हम करते हैं, प्रातःकाल जल्दी उठें, स्नान इत्यादि करने के बाद भगवान शिव की पूजा करें। विधिवत भगवान शिव की पूजा आप अपने घर में करें और करने के बाद आप संकल्प लें कि आप ये व्रत कर रहे हैं। अगर किसी कामना से कर रहे हैं तो वो कामना भगवान भोलेनाथ को बताएं और फिर आप व्रत करें। पूरे दिन आप चाहे तो फलाहार ले सकते हैं, चाहे तो निर्जल ले सकते हैं, दोनों ही तरह से ये व्रत किया जाता है। कुछ लोग निर्जल भी रहते हैं और कुछ लोग फलाहार भी करते हैं। अपने शरीर की क्षमता के अनुसार हमेशा व्रत करना चाहिए। इस तरह से आप व्रत करते हैं और आज के दिन आपको भगवान शिव के मंदिर भी जरूर जाना चाहिए। अगर आप घर में भी पूजा कर रहे हैं तब भी प्रयास करें, अगर आपके घर के आसपास कोई मंदिर है तो वहां जाकर भगवान भोलेनाथ की पूजा करें, उनका अभिषेक करें। शिव और शक्ति की एक साथ आराधना करने का विशेष फल प्राप्त होता है। आज के दिन आपको हनुमान मंदिर भी जरूर जाना चाहिए और हनुमान जी के पास जाकर उनसे प्रार्थना करनी चाहिए। उनके सामने आपको घी का दीपक जलाना चाहिए, बूंदी के लड्डू प्रसाद में अर्पित करने चाहिए। इससे आपके सभी प्रकार के संकट दूर होते हैं।
दोस्तों, जब हम पूजा करते हैं शाम के समय, तो शाम के समय प्रदोष काल में पूजा का मुहूर्त होता है और पूजा प्रदोष काल में जब की जाती है तो भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। ऐसा कहा जाता है कि शाम के समय भगवान शिव बहुत प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और उस समय जब कोई भी भक्त उनकी आराधना करता है, पूजा करता है और अपनी मनोकामना कहता है तो वो मनोकामना शीघ्र ही पूर्ण हो जाती है। तो प्रदोष काल में जो पूजा का समय होता है, सूर्यास्त से एक घंटे पहले और एक घंटे बाद का जो समय होता है, ये समय पूजा के लिए विशेष महत्वपूर्ण होता है। तो इसी समय में पूजा की जाती है और शाम को पूजा करने के बाद आप चाहे तो अन्न ग्रहण कर सकते हैं, मीठा भोजन ले सकते हैं, कोई भी एक अन्न आप शाम को ले सकते हैं। चाहे तो आप शाम को फलाहार ले सकते हैं, जैसे पूरे दिन आप निर्जल रहे तो शाम के समय फलाहार ले, फिर अगले दिन आप भोजन कर सकते हैं। दोनों ही तरह से ये व्रत किया जाता है। इस बार भौम प्रदोष कब शुरू हो रहा है और तिथि कब प्रारंभ हो रही है, समाप्त हो रही है और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। भौम प्रदोष का व्रत 9 फरवरी को जैसे हम रख रहे हैं तो तिथि प्रारंभ हो रही है 9 फरवरी प्रातःकाल तीन बजकर उन्नीस मिनट से और तिथि समाप्त हो रही है 10 फरवरी की सुबह दो बजकर पाँच मिनट पर। तो शाम के समय जो पूजा का मुहूर्त होगा 9 फरवरी को मंगलवार को छह बजकर तीन मिनट से लेकर आठ बजकर चालीस मिनट तक का, ये बहुत शुभ मुहूर्त है और इस समय में आपको पूजा करनी चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों कथा के बारे में। कथा कैसे करनी चाहिए, क्योंकि कथा बहुत ज़रूरी है। कथा सुने बिना कोई भी व्रत, कोई भी पूजा पूर्ण नहीं होती है, इसलिए कथा को ज़रूर सुने और कथा कभी भी बीच में अधूरी नहीं छोड़ी जाती है, इसलिए कथा को पूरा सुने। दोस्तों, एक समय की बात है, एक स्थान पर एक वृद्ध महिला रहती थी। उसका एक बेटा था। वह वृद्ध हनुमान जी की पूजा करती थी और वो भक्त थी, अनन्य भक्त थी हनुमान जी की। हमेशा हनुमान जी की विधि पूर्वक पूजा करती थी और मंगलवार को वो हनुमान जी की विशेष पूजा करती थी। तो एक बार हनुमान जी ने सोचा कि अपने भक्त वृद्धा की परीक्षा ली जाए। एक साधु का वेश धारण करके वो उसके घर आए और उन्होंने उसे आवाज लगाते हुए कहा कि कोई है हनुमान भक्त जो उनकी इच्छा को पूर्ण कर सकता है। जब उनकी आवाज उस वृद्धा के कान में पड़ी तो वो जल्दी से बाहर आई और उसने साधु को प्रणाम किया और कहा कि आप अपनी इच्छा बताएं। इस पर हनुमान जी ने कहा कि उन्हें भूख लगी है और वे भोजन करना चाहते हैं, तुम थोड़ी सी जमीन लीप दो। इस पर हनुमान जी इस पर उसने हनुमान जी से कहा कि आप जमीन लीपने के अलावा कोई और काम कहें, वो उसे पूरा कर देगी। हनुमान जी ने उससे अपनी बातों को पूरा करने के लिए वचन लिया। तब उन्होंने कहा कि अपने बेटे को बुलाओ, उसकी पीठ पर आग जला दो, उस पर ही वे अपने लिए भोजन बनाएंगे। हनुमान जी की बात सुनकर वो वृद्धा परेशान हो गई, पर करे भी तो क्या करे, क्योंकि उसने हनुमान जी को वचन दिया था। तो उसने आखिरकार अपने बेटे को बुलाया और उसे हनुमान जी को सौंप दिया। हनुमान जी ने उसके बेटे को जमीन पर लिटा दिया और वृद्धा से उसकी पीठ पर आग जलवा दी। वो वृद्धा आग जलाकर घर में चली गई।
कुछ समय बाद साधु के वेश में हनुमान जी ने उसे फिर बुलाया। वो घर से बाहर आई तो उसने उसे हनुमान जी ने कहा कि उनका भोजन बन गया है, बेटे को बुलाओ जिससे कि वो भी साथ में भोजन कर सके। इस पर वृद्धा ने कहा कि आप ऐसा कहकर उसे और कष्ट ना दें, लेकिन हनुमान जी ने अपनी बात फिर से दोहराई और अब तब उसने अपने बेटे को भोजन के लिए पुकारा। वो अपनी माँ के पास आ गया। अपने बेटे को जीवित देखकर वह आश्चर्यचकित थी और वो उस साधु के चरणों में नतमस्तक हो गई। तब हनुमान जी ने उसे दर्शन दिया और आशीर्वाद दिया। दोस्तों, हनुमान जी की भक्ति जो भी सच्चे मन से करता है उसकी सभी कामनाएं पूर्ण होती हैं, उसके जीवन में कभी कोई संकट नहीं रहता है। आज के दिन आपको विशेष किस तरह से शिव का अभिषेक करना चाहिए और आज आपको हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए क्या करना चाहिए। दोस्तों, जब आप शाम के समय भगवान शिव का अभिषेक करते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आप जब शाम के समय और सुबह भी दोनों समय, किसी भी समय जब आप भगवान भोलेनाथ के अभिषेक के लिए मंदिर जा रहे हैं तो आप प्रयास करें कि आप थोड़ा सा कच्चा दूध और गुड़ डालकर और बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिखकर अभिषेक करें। जब आप अभिषेक कर लेते हैं पहले दूध और गुड़ से, उसके बाद से आपको जो भी आपने बेलपत्र लिया है उन सभी बेलपत्र पर आपको चंदन से ओम नमः शिवाय लिखना है और एक एक बेलपत्र आपको भोलेनाथ पर अर्पित करना है, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय बोलते हुए। इस तरह से अगर आप भोलेनाथ का अभिषेक करते हैं, आपकी कोई भी कामना हो बहुत ही शीघ्र पूर्ण होती है। आज के दिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी हर इच्छा पूर्ण हो, किसी भी कामना से आपने व्रत रखा हुआ है और ये व्रत की जो भी कामना है वो पूर्ण हो जाए, आपके घर में धन का आगमन हो, आपका मान सम्मान बढ़े, आपके घर में वंश की वृद्धि हो, संतान की प्राप्ति हो, इसके लिए आप हनुमान जी की विशेष आराधना करें। तो हनुमान जी के मंदिर जाकर शुद्ध घी का दीपक जलाएं, बूंदी के लड्डू अर्पित करें। इसके साथ ही आपको अपने घर से एक लाल झंडा लेकर जाना है और भगवान शिव के मंदिर, भगवान हनुमान जी को उनके चरणों में अर्पित करना है। अगर आप ये करते हैं तो शीघ्र ही आपकी कामना पूर्ण हो जाती है। भगवान हनुमान जी के मंदिर में लाल झंडा अर्पित करने से सभी कामनाएं पूर्ण होती हैं। तो आप ये उपाय आज के दिन यानी भौम प्रदोष के दिन जरूर करें। इस उपाय को करने से आपकी कोई भी कामना अधूरी नहीं रहेगी। रोग ऋण शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी। संतान प्राप्ति चाहते हैं तो वो भी कामना पूर्ण होगी। व्यापार में वृद्धि होगी, धन में वृद्धि होगी, मान सम्मान सब में वृद्धि होती है। हनुमान जी की कृपा मिलती है तो हर कामना पूर्ण हो जाती है। पूरी श्रद्धा भाव से करें ये उपाय और मन में विश्वास रखें कि भगवान भोलेनाथ की पूजा कर रहे हैं, हनुमान जी की पूजा कर रहे हैं, तो कामना तो अवश्य पूर्ण होगी। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो जो कि भौम प्रदोष के सभी विधि है, इसमें मैंने बताया आपको किस तरह से आपको ये व्रत करना है, कौन सा विशेष उपाय करना है, जरूर आपके लिए लाभदायक होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, बेल बटन को प्रेस कर दीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।